Hello Everyone, और अभी लंच का टाइम हो रहा है तो मैं बना रही हूँ यहाँ पे छोले एंड छोले ऑलमोस्ट रेडी हैं। 12 बजे के करीब का टाइम है तो ब्रेकफास्ट नहीं, सीधे लंच हो रहा है 12 बजे के करीब। और साथ में बन रहे हैं गर्मा गर्म भटूरे। भटूरे बनाने का कोई लॉजिक नहीं बनता इतनी गर्मी में, बट किसी रीज़न से बने हैं ये भटूरे और क्या रीज़न है वो मैं आपको आज आने वाले Vlog में बताऊंगी।
और मुझे सब्जी खा रही है।
तो ये प्लेट रेडी हो गई है एंड उसके बाद लंच करने के बाद फ्रिज क्लीनिंग का काम स्टार्ट हो गया।
मैं अभी जाता हूँ। ओके।
तो ये पूरा फ्रिज यहाँ पे खाली करके रखा हुआ है जिसे मुझे क्लीन करना है एंड अंदर से विमल ने पूरा क्लीन कर दिया है एंड ये सारे जो बर्तन वगैरह हैं सब धो के मुझे वापस से फ्रिज में लगाने हैं। हेलो, आज का जो Vlog है ना वो है मेरी एक प्यारी प्यारी सब्सक्राइबर के लिए। उनका नाम है लूसी जय। उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट किया था कि मैं Vlog नहीं बना रही हूँ, मैं Vlog डालूँ, उन्हें मेरे Vlog अच्छे लग रहे हैं देखने में। आज का जो पूरा Vlog है वो उन्हीं के नाम है। एंड अगर आप मेरे व्लॉग्स देखना चाहते हैं, पूरे दिन का Vlog देखना चाहते हो या आप चाहते हो कि मैं और व्लॉग्स बनाऊँ तो प्लीज़ कमेंट डाउन बिलो। अगर आप कहेंगे तो मैं व्लॉग्स ज़रूर बनाऊँगी। और अभी ये जो आप देख रहे हो ना, मैंने कुछ वीडियो शूट किए हैं जो मैं पोस्ट करूँगी, या तो ये Vlog पहले मिल जाएगा या फिर वो वीडियो पहले मिल जाएंगे। तो मैं बेसिकली वीडियो शूट कर रही थी, इसीलिए ये मैंने इतना तैयार श्यार हुआ हुआ है इस टाइम पे। और मैं आपको दिखाती हूँ कितना सब कुछ फैला हुआ हो गया। एक्चुअली जहाँ मैं शूट कर रही थी ना वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम हो गई थी एसी वगैरह की, तो इसीलिए मैं हॉल में शूट कर रही हूँ। आपको दिखाती हूँ, मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये ऋत्विक बैठा हुआ है यहाँ पे और अभी विमल ऋत्विक के लिए कुछ गिफ्ट लाए थे। अपना गिफ्ट दिखाओ। ये ऋत्विक का न्यू गिफ्ट आया है और ये सारा सामान अभी यहाँ पे फैला हुआ है। यहाँ सारा का सारा सामान अभी फैला है, पूरा टेबल पे फैला हुआ है। पानी की बोतल रख के बैठी थी, बोलते बोलते प्यास लग जाती है। तो ये सारा का सारा जो मैं शूट कर रही थी ना, वो शूट करते करते बीच में ही ऋत्विक उठ गया और वीडियो रह गया आधा अधूरा। मतलब मैंने दूसरे चैनल के लिए पहले 2-3 वीडियो शूट किए, उसके बाद ये वाले चैनल के लिए मैंने 2 वीडियो शूट करने थे, बट मैं एक ही कर पाई हूँ और उसके बीच में ये उठ के बैठ गया। तो अब देखते हैं कैसे शूट करूँगी, क्योंकि ये बीच बीच में बोलता रहता है ना, तो पॉसिबल नहीं हो पाता। अंदर रूम में मैं कर नहीं सकती, वहाँ एसी नहीं चल रहा है। इस वाले रूम में मैं नहीं कर सकती क्योंकि यहाँ पे ये लोग टीवी वगैरह देखते रहते हैं। तो मुझ बेचारी के लिए बचा बस ये एक हॉल जहाँ पे मैं अपना तामझाम सब लेके बैठी थी, बट अब मैं कब करूँगी कुछ नहीं पता। और ऋत्विक से हाय, से हाय, ऐसे बोलते हैं हाय, कैसे बोलते हैं?
हाय हाय हाय, ऐसे करके मम्मा मैं अपना देव दिखा रही
ऐसे करके।
अच्छा, ऋत्विक भैया आपको अपना गिफ्ट दिखा रहा है। तो विमल ऋत्विक के लिए ये न्यू गिफ्ट लेके आए हैं। आज वो विशाल गए थे और वहाँ से कुछ सामान लेके आए हैं, क्योंकि वहाँ पे बिलिंग स्टार्ट हो गई है, तो जो भी ज़रूरी ज़रूरी चीज़ें थी ना वो सारी लेके आनी थी, तो वो सब लेके आए हैं। एंड यहाँ पे ऊपर आप देख रहे हो, यहाँ पे ना सारा सैनिटाइज़ करने का सामान रखा हुआ है, क्योंकि यहाँ से पीछे से एंट्रेंस होती है घर की, और एंट्रेंस होने के बाद वहीं पे ही ऊपर सारा सैनिटाइज़ करने का सामान रखा है।
मेरे लाए है।
हाँ
अपना गेम दिखाता हूँ।
बस अब तो वो अपना गिफ्ट बार बार दिखाता रहेगा। देख लिया, देख लिया आपका गिफ्ट देख लिया।
देखा।
और ऋत्विक के लिए ना कुछ क्लोथ्स लेने थे न्यू, वो लेके आए हैं। एंड कुछ घर का सामान था वो लेके आए हैं। एंड इस बैग में रखे हैं ऋत्विक के क्लोथ्स जो विशाल से आए हैं, वॉश करके यूज़ होंगे। और आटे का पैकेट सैनिटाइज करके रख दिया है। एंड ये रखा है स्टेपर, जिम जाना अभी नहीं हो पा रहा है तो घर में ही मैं एरोबिक एक्सरसाइज करूँगी, उसके लिए मैंने ये स्टेपर अमेजोन से मंगाया, सैनिटाइज करके रख लिया इसको। ये वाला जो Makeup अभी किया हुआ है ना, इस वाले आई शेडो पैलेट का रिव्यू वीडियो या तो पहले चला गया होगा या बाद में पोस्ट होगा, बट बताना मुझे कैसा लग रहा है। मुझे अच्छा लग रहा है, ज़्यादा डार्क भी नहीं है, लाइट भी नहीं है। एक्चुअली आई शेड है ना, ये थोड़ा सा डार्क लग रहा है, बट उतना डार्क है नहीं, पता नहीं क्यों कैमरे में इतना ज़्यादा डार्क क्यों लग रहा है, बट हाईलाइटर is awesome. आप देख रहे हो नोज़ मेरी कितनी शाइन कर रही है। एक और वीडियो मुझे शूट करना है, बट पता नहीं अब मैं कैसे करूँगी। और भी चीज़ें हैं और मुझे ना थोड़ी भूख भी लग गई है। एंड मैंने लंच में बनाए थे Chole Bhature. पहले मॉर्निंग में सारा घर का जितना भी जो काम होता है ना वो किया, उसके बाद बनाए Chole Bhature. एक्चुअली ना इतनी गर्मी में Chole Bhature बनाने का कोई लॉजिक नहीं था, लेकिन क्या है कि कल विमल की और मेरी हो गई थी घमासान वाली लड़ाई, एकदम जिसे कहते हैं ना वर्ल्ड वॉर, वैसी वाली टाइप की लड़ाई हो गई थी। क्योंकि ना मैंने अपने लिए कुछ बनाया था स्नैक्स, और मैं ना गर्मियों में बहुत लाइट लाइट से स्नैक्स बनाती हूँ एंड ठंडे ठंडे लाइट लाइट से, और विमल को चाहिए होती है हर चीज़ मसालेदार, चटपटा, तीखा, और इस गर्मियों में ना बिल्कुल दिल नहीं करता खाने का। तो विमल ने मेरे से बोला कि तुम तो अपनी अपनी पसंद की चीज़ें बनाती रहती हो और मेरी चॉइस की तो तुम कोई भी चीज़ नहीं। मैंने सोचा आज ही लो Chole Bhature खाओ, इसीलिए मैंने सोचा कि आज बना देती हूँ Chole Bhature, कल बनाऊंगी छोले राइस, परसों बनाऊंगी छोले कुलचे। ये मुझे बोलते हैं हमेशा छोले तो तुम बनाती नहीं हो, तो अब मैं इन्हें छोले खिलाऊंगी। <laughs> मैंने डिसाइड कर लिया है, क्योंकि कल की लड़ाई के बाद ना मैंने बिल्कुल डिसाइड कर लिया है।
ओपन जल्दी से।
और बहुत सारा काम अभी मेरा पड़ा हुआ है। ये देखो यहाँ मेरे सारे बर्तन पड़े हैं धोने के लिए, जिन्हें मुझे अभी वीडियो शूट करने के बाद धोना था। एंड ये जो सारा सामान यहाँ फैला हुआ है इसको मुझे सारा समेटना है, ये सारा क्लीन करना है। एंड यहाँ पे रखा हुआ है लैपटॉप के पास, ये है ऋत्विक का होमवर्क।
जो डेली है मैं उसे करवाती हूँ, तो दिन में मैंने उसके सोने से पहले करवा दिया था, लैपटॉप के साथ ही रख दिया है, तो ये भी अपलोड करना है क्योंकि ऋत्विक का ना डेली होमवर्क आता है और डेली हम उसे करवा के अपलोड कर देते हैं जो हमें ऐप मिला हुआ है उसी में ही। तो काम इतने सारे हैं ना, अब मैं बस एक और वीडियो किसी तरह से शूट कर लेती ना तो मेरा काम ख़त्म हो जाता, बट ये बच्चा है बहुत शैतान।
मामा इसको लग गया था।
क्या चाहिए तुम्हें?
दिया।
बिल्कुल गिरा दिया मैंने आपको।
मामा
अच्छा इधर आओ, क्या कह रहे हो बताओ, क्या चाहिए आपको?
मुझे दोनों का, मुझे मम्मा का होती है, मुझे मम्मा का होती है, मुझे कुछ का होती है।
क्या चाहिए? इसको चाहिए मम्मा का हो, पापा का हो, ऋत्विक का हो। ये बहुत दिनों से काओ टॉयज़ मांग रहा है कि मुझे काओ चाहिए, बट विमल गए थे 2-3 शॉप पे किसके लिए, काओ टॉयज़ लेने के लिए, बट कहीं पे काओ टॉय मिल ही नहीं रही है। और आज विशाल गए थे इसीलिए कि शायद इसका काओ टॉय मिल जाएगा, तो वहाँ भी इसकी काओ नहीं मिली, बट तो इसीलिए वो दूसरा कोई टॉय ले आए कि एटलीस्ट वो रोएगा नहीं, शोर नहीं मचाएगा, तो वो अपने उस टॉय में लगा हुआ है। एंड ना गर्मी के मारे बुरा हाल हो रहा है, लाइट बार बार चली जा रही है, पता नहीं क्या हो रहा है लाइट को, इतनी क्यों जा रही है आजकल लाइट। गर्मी तो भयंकर ही पड़ रही है, बोलते बोलते बहुत प्यास लग जाती है। और ऋत्विक ना अभी अंदर चला गया है रूम में, और विमल के साथ वो 1 घंटा तो लगा ही रहेगा अभी आराम से, और मैं तब तक ना दूसरी बाकी जो वीडियो रह गई है वो शूट कर लेती हूँ। और उसके बाद जो मैंने आपको किचन में मैस दिखाया है ना, वो सारा क्लीन करूँगी और मुझे खाने के लिए बनाऊँगी, क्योंकि मुझे इस टाइम पे ना थोड़ी भूख भी लग गई है। 12 बजे के करीब ना मैंने खाया होगा मॉर्निंग में, और अभी 6 बज रहे हैं, और अभी वीडियो बनाते बनाते 6:30 6:45 हो जाएंगे। वैसे मैं सोच रही हूँ कि ना ढोकला बनाऊँ आज, क्योंकि मेरा बड़ा मन कर रहा है ढोकला खाने का, तो आज ढोकला बनाते हैं। और अगर ढोकले की रेसिपी देखनी है ना, वो दूसरे वाले चैनल पे जाएगी, जो किड्स वाला चैनल है, तो उस चैनल का लिंक मैं नीचे दे दूँगी। अगर आपके छोटे छोटे प्यारे प्यारे से बच्चे हैं ना, तो बच्चों के लिए वीडियोस बनाती हूँ मैं उस चैनल पे, तो आप उस चैनल को भी देख सकते हो। एंड ढोकले की रेसिपी उस वाले चैनल पे जाएगी, तो आप देख लेना वहाँ से भी। तो चलो मैं फटाफट से <laughs> वीडियो शूट करके काम ख़त्म कर लेती हूँ। अगर ऋत्विक फिर से बाहर आ गया ना तो मुसीबत हो जाएगी मेरे लिए। <laughs> एंड देख लेती हूँ ऋत्विक क्या कर रहा है। ऋत्विक अभी भी अपने गेम्स में बिज़ी है। अब आ गई हूँ अपने अवतार में, चेंज कर लिया मैंने। गर्मी इतनी ज़्यादा हो रही है ना कि हेयर्स को ओपन छोड़ना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं होता।
हमेशा ना मेरे बाल घर में ना ऐसे ही रहते हैं, मैं हमेशा इनको ऐसे बांध के रहती हूँ। और जब ज़्यादा गर्मी हो जाती है ना तो इनको भी मैं ऐसे करके पूरा एक जूड़ा बना लेती हूँ। मतलब बिल्कुल एक बाल भी मेरी ना नेक पे टच नहीं होना चाहिए, वरना मैं बहुत इरिटेट होती हूँ गर्मी से। मुझे गर्मी बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होती। वहाँ पे ना मैं सामान को छोड़ नहीं सकती क्योंकि ऋत्विक तो मेरे सामान का बैंड बजा देगा। तो मैं जल्दी से ये सारा सामान लगा लेती हूँ। सामान लगाने में इतना टाइम नहीं लगता क्योंकि पर्टिकुलर जिस जगह से मैं वो सामान उठाती हूँ ना, सीधे सीधे मुझे पता होता है कि मुझे वहीं पे लगाना है, तो इतना टाइम नहीं जाता। तो ओपन छोड़ने में रिस्क है, तो रिस्क लेने से बेटर है कि सामान को ना अपनी जगह पे लगा दिया जाए। अब जल्दी से बनाती हूँ मैं ढोकला, खाते हैं उसके बाद करेंगे बाकी के काम। तो अब मैं आ गई हूँ ढोकला बनाने के लिए और बहुत ही ईजी क्विक रेसिपी है, बहुत ही जल्दी बन जाता है और बहुत टेस्टी भी लगता है खाने में। और मेरे को ना इस तरह के लाइट लाइट से स्नैक्स ना बहुत अच्छे लगते हैं। मतलब ये वैसे तो हैवी लगता है, थोड़ा ज़्यादा खा लो तो पेट भी भर जाता है, बट काफ़ी अच्छा लगता है, मतलब टेस्टी लगता है फ्रिज में रख के ठंडा ठंडा ढोकला। और ना मैं ये सेकंड टाइम बना रही हूँ और फर्स्ट टाइम में भी बहुत यमी बना था और अभी भी बहुत टेस्टी बना है और बहुत ही स्पंजी और बहुत ही ज़्यादा मतलब जालीदार ढोकला जैसे मार्केट का होता है ना, बिल्कुल वैसा ही ढोकला बना है। और ये पूरे 15 से 20 मिनट में पूरा इसका काम हो जाता है। और यहाँ पे ये इस पर डालने के लिए तड़का भी, एंड ये यम्मी टेस्टी ढोकला बन के बिल्कुल रेडी हो गया। 15 मिनट में ये रेडी हो जाता है, मुझे बहुत ही पसंद है। एंड विमल और मैं यहाँ पे ढोकला खा रहे हैं और यही बात हो रही है। विमल मुझे कह रहे हैं कि तुमने आज फिर से अपनी चॉइस का ही बना लिया ना स्नैक्स। और ऋत्विक के लिए मैंने आलू पकौड़ी बनाई थी, वो खा रहा है और अपनी राइम्स एंजॉय कर रहा है। बताओ क्या कह रहे थे। और ऋत्विक ने फिर से अपने क्लोथ्स चेंज कर लिए। जब एसी ऑन होता है तो ऋत्विक हाफ स्लीव में आ जाता है, जब एसी ऑफ होता है तो वो अपने कट स्लीव में आ जाता है, फिर रात में जब सोता है तो फुल स्लीव्स में आ जाता है। तो सारा दिन ऋत्विक क्या करता रहता है, क्लोथ्स चेंज। और यहाँ पे ना ऋत्विक एलिफेंट बन के घूम रहा है। क्या बन के घूम रहा है? एलिफेंट कैसे होता है ऋत्विक? ऋत्विक एलिफेंट कैसे होता है? एलिफेंट कैसे करता है?
ऐसे करके, ऐसे करके।
कैसे? ये एलिफेंट की आवाज है। एंड मैं किचन में काम कर रही थी बर्तन वगैरह का, तो विमल यहाँ पे ऋत्विक का होमवर्क अपलोड कर रहे हैं। तो कुछ इस तरह की वर्कशीट मिलती हैं हमें ऑनलाइन ऐप पे, जिन्हें हम निकलवाते हैं, प्रिंट निकालते हैं मतलब, और ऋत्विक से कंप्लीट करवाते हैं। ये मैचिंग वगैरह हो गया, नंबरिंग हो गई या कलरिंग हो गई, तो इस तरह की वर्कशीट होती है, तो विमल इसे अपलोड कर रहे हैं। अपना फेस क्लीन करने के लिए। एंड क्योंकि जब मैं ना कोई वीडियो शूट करती हूँ ना या Makeup करती हूँ तो बहुत ना, तो गर्मी अभी है ना, तो गर्मी लगती है, फेस बहुत हैवी हैवी फील हो रहा होता है। तो मैं ना सबसे पहले क्या करती हूँ, अपना फेस क्लीन कर लेती हूँ उसको। ऐसा नहीं कि सारा काम करती रहूँ और पूरे दिन के लिए मैं छोड़ दूँ ऐसे ही Makeup को लगे हुए, ऐसा नहीं करती, तुरंत रिमूव कर देती हूँ। तो लेकिन मुझे भूख बहुत तेज़ लगी तो मैंने फटाफट ढोकला बनाया, खा लिया और अब थोड़ी जान आई है मेरे अंदर। तो अब मैं सबसे पहले अपना फेस क्लीन करूँगी एंड then बाकी का सारा काम करूँगी। वाटर प्रूफ Makeup तो था नहीं, ये एक नॉर्मल सिंपल सा Makeup था, तो उसके लिए ना मैं नॉर्मल वेट वाइप्स यूज़ करती हूँ। पहले इन्हें क्लीन कर दूँगी, तो पहले मैं इससे क्लीन कर लूँगी अपने पूरे फेस को, अच्छे से निकाल देता है ये देखो, और ज़्यादा रगड़ना भी नहीं पड़ता, इजीली रिमूव हो जाता है। मैंने आईलाइनर वगैरह कुछ नहीं लगाया था, बस हल्का सा मस्कारा लगाया था। तो मैं वेट वाइप्स को अपनी आईज़ के अंदर नहीं लगा सकती, तो उसके लिए मैं यहाँ पे गार्नियर का मिसेलर वाटर यूज़ कर रही हूँ। तो इससे आप अपनी जो आई लैशेज़ वगैरह हैं या काजल है उसको हटा सकते हो, ये बिल्कुल भी आईज़ में कोई इफेक्ट नहीं करता मतलब। तो आराम से इस तरह से ना मैं, तो बस इस तरह से ना मैं अपना ये मस्कारा रिमूव करूँगी जो आई लैशेज़ पे लगा था। फेस वॉश कर लिया, जो रेगुलर फेस वॉश मैं यूज़ करती हूँ ना डेली में, वही नॉर्मल फेस वॉश से क्लीन कर लिया। उसके बाद मैं लगाऊंगी ये बायोटीक का बायो कुकम्बर टोनर, नहीं गर्मियों के लिए बहुत अच्छा है। तो कॉटन पैड पे लेके ना बस इसे ऐसे लगा लूँगी, बहुत ही अच्छा फील होता है इसको लगाने के बाद ना। इसकी स्मेल थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग सी है बट वैसे बहुत अच्छा है ना। थोड़े थोड़े ये आई बैग्स हो गए हैं क्योंकि ना मुझे मूवी देखने की बहुत आदत हो गई है, मतलब मुझे थोड़ा सा भी टाइम मिलता है ना तो मैं मूवी वॉच करना शुरू कर देती हूँ और काफ़ी काफ़ी देर तक देखती हूँ। तो मुझे लग रहा है अब मुझे इसे छोड़ना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा थोड़ा सा मुझे यहाँ पे लगने लगा है कि शायद हो रहा है। एंड मॉइस्चराइज़र के लिए ना मैं कुछ भी लगा लेती हूँ, कभी नारियल का तेल लगा लेती हूँ, कभी ये वैसलीन लगा लेती हूँ, कभी बेबी क्रीम हिमालय की आती है वो लगा लेती हूँ। तो कुछ भी बस थोड़ा सा लगाना होता है वैसे भी अभी समर्स में। और थोड़ा सा मैं अपने हाथों में लगाती हूँ क्योंकि बर्तन धो धो के घर के काम कर कर के हाथों की तो बैंड बजी हुई है, तो हाथों पे तो लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो अपने हाथों का आप स्पेशली केयर करो, ध्यान रखो, क्योंकि ना हमारे हाथ खूब सारा काम करने से थक तो जाते ही हैं और ख़राब भी हो जाते हैं। फेस का तो हम कर लेते हैं बट हाथों का भी बहुत ज़रूरी होता है। नाइट में सोने से पहले भी अगर कोई मॉइस्चराइज़र लगा लोगे ना हाथों पे तो इनफ होता है। और ये स्किन केयर ना या तो मैं रात को सोने से पहले कर लेती हूँ, आज मैं पहले कर रही हूँ क्योंकि Makeup लगाया हुआ था और बस थोड़ा सा काम है किचन में, उसके बाद तो सोना ही है। सोएंगे या कोई मूवी वॉच करेंगे। अगर ऋत्विक सो गया तो उसके साथ मूवी वॉच नहीं करते, अगर वो सो जाता है जल्दी तो मूवी वॉच कर लेते हैं, नहीं तो फिर हम भी सो जाते हैं उसके साथ। ये सिंपल सा स्किन केयर अगर आप रात को करके सोओगे ना तो मॉर्निंग में ज़्यादा स्किन केयर कुछ करना ही नहीं पड़ेगा। मैं सिर्फ फेस वॉश कर लेती हूँ और हल्का सा मॉइस्चराइज लगा लेती हूँ बस, और कुछ नहीं करती। और मॉर्निंग में ना मेरा फेस बहुत फ्रेश लगता है मुझे ऐसा, अगर मैं स्किन केयर कुछ हल्का सा रात को करके सोती हूँ तो।
तो किचन का सारा काम होने के बाद लास्ट में मैं यहाँ पे दही बना रही हूँ। मैं डेली रात को दही जमा के सोती हूँ और दिन में हम तीनों दही ज़रूर लेते हैं खाने में। एंड विमल और मैंने लंच डिनर नहीं किया क्योंकि ढोकले से हमारा पेट बहुत भर गया था।
गाइस सारा काम हो गया है किचन का, सब कुछ काम ख़त्म हो गया खाने पीने का। अब है सोने का टाइम। I think 10:30 हो रहे होंगे, 10:30 के अप्रॉक्स हो रहे हैं इस टाइम पे। और अब बस ऋत्विक को सुलाना है और ख़ुद भी सोना है क्योंकि मैं बहुत थक गई हूँ। वीडियो जिस दिन मैं शूट करती हूँ ना और साथ साथ घर का काम भी होता है, उस दिन बहुत ज़्यादा टायर्डनेस हो जाती है। तो मैं भी मूवी का स्किप कर रही हूँ कि शायद ना देखूँ, बट अभी कुछ नहीं पता, शायद देख भी लूँ क्योंकि ना माइंड फ्रेश करना भी ज़रूरी होता है, सोने से भी होता है। बट ठीक है, कुछ अगर जगी रही, नींद नहीं आई तो मूवी वॉच करूँगी, नहीं तो सोऊंगी। और हाँ, मैं कल अपने बालों की कटिंग करने वाली हूँ। बहुत रफ हो रहे हैं मेरे हेयर्स, तो मैं शेयर करूँगी आपसे कि कैसे मैं अपने हेयर्स की कटिंग कर रही हूँ। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको वीडियोज़ अच्छे लग रहे हैं तो। चलिए, बाय बाय, गुड नाइट।